चलिए तो फिर शुरू करते हैं। तो फिर अभी अपन डिस्कस करने वाले हैं Mahanagar Telephone Nigam Limited को, MTNL को। इनका जो अभी करंट प्राइस चल रही है वो चल रही है forty one point six four rupees की, और जैसा कि अपन यहाँ देख सकते हैं forty one point six four rupees और बुक वैल्यू है minus three fifty three rupees की। ये जो है बहुत पॉपुलर गवर्नमेंट की जो टेलीकॉम सर्विस की एक कंपनी है। चलिए चलते हैं और देख लेते हैं। पेट्रोस्की स्कोर मात्र चार का है। कंपनी के प्रोज एंड कॉन्स में बुरी चीज़ें ही दी हैं तो बुरी चीज़ें पूरी पढ़ लेते हैं इसमें कि कंपनी का इंटरेस्ट कवरेज रेशियो लो है, प्रमोटर होल्डिंग डिक्रीज हो गई है zero point five seven percent से लास्ट क्वार्टर में। कंपनी ने पुअर सेल्स ग्रोथ दिखाई है minus seventeen point seven percent last five year में। कंटिजेंट लाइबिलिटी है eight thousand three hundred eighty nine crore की कंपनी पे। अर्निंग में अदर इनकम इंक्लूडेड है 615 करोड़ की और हाई डेटा डेज हैं 229 डेज के। अब अगर अपन यहाँ पे देखें तो हर क्वार्टर इनका हर क्वार्टर निगेटिव में है, हर क्वार्टर निगेटिव में है और यहाँ पे 793 करोड़ का निगेटिव है, यहाँ पे माइनस सेवन हंड्रेड नाइन्टी थ्री करोड़, काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा निगेटिव है। अब अगर इधर देखें अपन तो यहाँ पर भी अपन देख सकते हैं minus two thousand nine hundred fifteen crore का पूरा पूरी तरीके से निगेटिव है, हर ईयर बाय ईयर बेसिस पर भी निगेटिव है। अब अगर अपन देखें यहाँ कैश फ्लो की बात करें तो 67 करोड़ का पॉजिटिव कैश फ्लो है। फाइनेंसिंग एक्टिविटी में 177 करोड़ सबसे ज़्यादा पॉजिटिव उसी में है और सबसे ज़्यादा निगेटिव जो है माइनस वन सेवेंटी फोर करोड़ जो है इनका इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में है। ऑपरेटिंग एक्टिविटी में 64 करोड़ है। अब अगर अपन यहाँ पे होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर जैसे कि गवर्नमेंट की होल्डिंग है तो गवर्नमेंट की होल्डिंग जो 56.25% प्रमोटर होल्डिंग है, एफ आई एस की 0.47% है, डी आई एस की 13.75% और पब्लिक की होल्डिंग है 29.54%। अब इसमें चलते हैं अपन चार्ट में। 20% की रैली लास्ट सेशन में की है इस स्टॉक ने, 6.94 रुपीज़ होता है जो कि, और अभी जो है 41.64 रुपीज़ की चल रहा है। और अगर अपन देखें ईयर बाय ईयर बेसिस पर अगर बात करें यहाँ पे तो अपन यहाँ देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा अपने हेड एज से बहुत ज़्यादा नीचे आ चुका है, हमने हेड एज से काफ़ी ज़्यादा नीचे चल रहा है। तो अपने को काफ़ी बोलना चाहिए केयरफुल रहना इसमें ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना ज़रूरी है बल्कि, क्योंकि फाइनेंसेस भी कोई बहुत अच्छे नहीं है। जैसा कि आप लोगों को पहले भी हमने बताया, हमारे लिए फाइनेंसेस भी देखना इसीलिए ज़रूरी हो जाता है क्योंकि सिर्फ अपन चार्ट देख करके या इस तरह के अंदाजे अपन नहीं लगा सकते। तो चलिए 48.88 के बाद ही हम कुछ भी व्यू बनाएंगे इसमें, उसके पहले तो हमें कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। और अगर सेफ्टी थोड़ी सी और रखना चाहें तो यहाँ पे अपन 55 रुपीज़ के बाद में भी बनाया जा सकता है। तो 48.88 के बाद हम उसमें देखना शुरू करेंगे और 55 के बाद थोड़ा सा और एक सेफ्टी लेयर बन सकती है क्योंकि थोड़े से और रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाएंगे। But in any scenario price कम है तो क्वांटिटी का बहुत ध्यान रखना है, कम क्वांटिटी देख कर, कम प्राइस देख करके ज़्यादा क्वांटिटी नहीं लेनी है। हमेशा अपनी पोजीशन साइजिंग का ध्यान रखना है और ये देख करके पोजीशन बनानी है कि हमारा अगर नेगेटिव होता है तो बहुत ज़्यादा ना हो, इसी के लिए अगर एक रुपये का स्टॉप लॉस है तो थाउजेंड क्वांटिटी लिए हैं तो एक ही रुपये का स्टॉप लॉस के हिसाब से अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते हुए चलना है। ये एक आपको एग्जांपल दिए, तो बस इसमें इतना ही है। फिर अपनी पोजीशन साइजिंग स्टॉप लॉस का ध्यान रखेंगे। फाइनेंसेस बाकी इतने कोई खास ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो अगर नहीं भी एंटर करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। फाइनेंसेस बल्कि अभी काफ़ी ख़राब हैं। तो खैर चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। ओके, नेक्स्ट में मिलते हैं।